गर में घुषकर चोरों ने गहने वे नगदी पर किया हाथ साप नमस्कार मादोपूर एक्सप्रेस लाइब नीज में आप सभी का स्वागत है बुद्धवार को राट बटवपूर गाव में चोरों ने चोरी की घटना को अंजाम देका लाखो रुपए के जेवर वे नगदी पर हाँ साप कर दिया मामला उत्तर परदे जनपत प्रागरा थाना हड़िया बटवपूर निवासी फ्रेमचन पांडेक घर से बुद्धवार की राट चोरों ने घर में गुशकर उसमें चोरी घटना को अंजाम दिया जब पूरा परिवार घर के दुसरे कमरे में सोये थे चोरों ने परिजनों के कमरे को बाहर से बंद कर दिया लेकिन कमरे में सोरे परिजनों को इसकी भनग नहीं लगी वहीं चोरों ने दुसरे कमरे में जाकर चोरों ने चोरी का अंजाम दिया जहां रखा हुआ संदूग लेकर घर से बाहर खेत में ले जाकर चोरों ने तारा तोड़का लाखो का जिवराद वे हजार उपए लेकर फार हो गए। जब सुबस ओकर परिवाजन उठे तो कमरे का दरवाजा किसी ने बाहर से बंद रखा था। बहुत कोशिश करने के आपका नाम क्या है और यह चूरी की घटना कब हुई है रात कोई है यह अन्जान नहीं बता से लेखी फिर दो बज़ेग वादे हुए है घर से क्या-क्या गायब हुआ है घर से सब बरताओं तो कुछ नहीं काय हुआ सिर्फ ताला तोड़की जो है तीन भक्सा था वही ल है कितना गहना होंगा गहना पूछा फोर करकर पसाचला आठ नौ थान घाना है और दस जारुपी आर्के गई थी आठ नौ थान घाना दस जारुप है अच्छा यह बक्से की बरामदी जो चुरी हुई है तुबह में जब हैला हुआ सब देखें कि यहां तो चूरी हुई ह अगल बगल सब भूनने के लिए बेजा बक्सा थोड़ी लो जाएगे तो चरी के खेत मिला बक्सा तूड़ा हुआ था धूती निकाल को वह सब रख दिये थे और खाली जो है वो गहना कायब था अच्छा पुलिस आई थी हाँ पुलिस 112 नंबर फोन किया आई थी ताने फोन दोजे बुला है अप्लिकेशन लिखे और सब्सावान गया है अप्लिकेशन देदो जो सामान गया फूलिक वाज़ो आस पास भी कोई चोरी इस वहां आपास है घर में वो चूरी हुए उसका दूपोछ सामान गया है और साइकल नई साइकल बनाया था लड़के के लिए व मोबाइल गया है तुरो द्वारा यह जू है चोरी की गया जरात में और आप नो थान गहना भी आपका गया है और अस्थानी प्रसाशन से आपका मांग यही है कि आपका दो चोरी का सम्माह ऊवा चोरों के खिल्याप कारवाई की जाए खास रिपोर्ट मादोपूर एक्स्प्रेस लाइव निउस से मनी सुकला हडिया प्रयागराज उत्तर प्रदेश